आप देख सकते हैं कि मेरा जो ये स्पीकर है, इसमें क्या फॉल्ट था। इसका जो ये चार्जिंग यूएसबी 5 वोल्ट का चार्जिंग पिन जो है, ये अंदर चला गया था। जिसके बाद मैंने क्या किया, ये चार स्क्रू को यहाँ से खोल कर इसका पिन को फिर दोबारा मैंने सोल्डरिंग कर दिया। इस तरह से ये सही हो गया। और दूसरी प्रॉब्लम ये था इसमें, इसका बैटरी भी ख़राब हो चुका था, यानी बैकअप बिल्कुल भी नहीं था, चार्जिंग नहीं ले रहा था बैटरी। जिसके बाद मैंने बैटरी को भी बदल दिया। तो अब देख सकते हैं कि ये बड़ी आसानी से ठीक हो गया और ये काम भी अच्छा कर रहा है। दूसरा वाला जो स्पीकर देख रहे हैं दोस्तों, इसमें कोई भी फॉल्ट नहीं था, बल्कि जब मैंने इसका चार्जिंग पिन लगाया, इसका चार्जिंग पिन इस साइड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसका चार्जिंग पिन है डी सी फाइव वोल्ट। तो मैंने जब इसे लगाया तो इसमें लाइट आ रहा था, ये आपका स्क्रीन देख रहे हैं, इसमें लाइट आ रहा था। अभी दोस्तों इसमें क्या फॉल्ट था कि ये चार्ज नहीं हो रहा था। इसे बहुत देर तक लगा कर रखा लेकिन चार्ज नहीं हुआ। जब इसे खोल कर देखा, इसे खोलने के लिए आप चाहे तो ये स्पीकर का जो चार स्क्रू है इसे आप खोलना है, उसके बाद फिर अंदर भी दो स्क्रू है उसे भी खोलना है। खोलने के बाद अंदर देखा तो बैटरी, इसके अंदर जो बैटरी था उसका वो बैटरी ख़राब हो चुका था, फूल चुका था, इसके लिए वो बैटरी चार्जिंग नहीं ले रहा था। मैंने बैटरी निकाल कर दूसरी बैटरी मैंने लगा दिया, उसके बाद मैंने फुल चार्ज किया। तो अभी देखिए कि दोनों प्रॉपर परफेक्ट काम कर रहा है। आप देख सकते हैं कि दोस्तों अगर आप इसी तरह के वीडियो देखना चाहते हैं, आइंदा अगर आप आने वाले वक्त में सीखना चाहते हैं कि हम कैसे आसानी से स्पीकर्स को ठीक कर सकते हैं, किसी तरह का भी स्पीकर हो, तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर भी करें वीडियोस को अगर आपको अच्छा लगता है। और दोस्तों ये मेरा पूरा सिस्टम है, आप देख सकते हैं कि यह सोल्डरिंग आयरन है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। दोस्तों उतना बड़ा कोई ये नहीं है सिस्टम, बस रूम के अंदर में ही ये सारा काम करता हूँ। ये कालीन जो है ख़राब ना हो इसके लिए मैंने एक टुकड़ा है कपड़ा का, वो मैंने डाल दिया है। ये मेरा देख सकते हैं कि चिमटा है जिससे आप पकड़ सकते हैं इस तरह से। इसके अलावा भी दोस्तों ये सोल्डरिंग है और ये पेस्ट है और ये हमारा है रांगा जिसे बोलते हैं या सोल्डरिंग वायर बोलते हैं। और दोस्तों इसमें हमारा जो सारा ये है खोलने के लिए स्क्रू, और भी दोस्तों एक्सटेंशन बोर्ड है।
और दोस्तों ये हमारा ट्राइपॉड है जिसमें हम रख के वीडियो बनाते हैं। तो दोस्तों ये मेरा पूरा सिस्टम है जिसमें मैं काम करता हूँ और आपको मैं आपको दिखाऊंगा कि दो और लाइट मैंने सही किया है। दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये दो लाइट को भी मैंने सही किया है। इसमें क्या प्रॉब्लम था, इसका जो एलईडी था उसके अंदर छोटे-छोटे सेल्स होते हैं, तो वो सेल्स एक दो तीन चार वो जल गया था, जिसके बाद मैंने उसे, जानते हैं कि एलईडी में अगर सेल्स जल जाता है तो उसमें आप शॉर्ट कर देते हैं तो चलता है, तो मैंने उसे सोल्डरिंग कर दिया, शॉर्ट कर दिया। इस तरह से ये बड़ी आसानी से चल जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये मेरा रूम है दोस्तों, तो इस तरह से बड़ी आसानी से ये ठीक हो जाता है। और ये मेरा पूरा देख सकते हैं कि यह रूम है और रूम में ही ये काम करते हैं। यहाँ पे हमारा एक्सटेंशन बोर्ड है, इस तरह से पूरा देख सकते हैं सिस्टम है। दोस्तों आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए, मैं तमाम चीज़ें इसमें हम तमाम चीज़ें आपके साथ साथ सीखने की कोशिश करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Like Share कर दीजिए।